narayan narayan. हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन पर क्लिक करें। narayan narayan.
narayan narayan.
आदरणीय भाइयों और बहनों, प्यारे बच्चों, आप सभी में विराजित उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर को मेरा शत शत नमन। गुरुदेव से प्रार्थना कि अपना आशीर्वाद भरा हाथ मेरे मस्तक पर रखें और माँ सरस्वती से निवेदन कि मेरे कंठ में विराजित हो, ताकि जिस भाव और जिस चाव के साथ आप यहाँ पधारे हैं वो भाव और वो चाव पूरा हो। धन्यवाद। छोटी सी प्रार्थना, थाम लीजिए नारायण का हाथ। हे नारायण, आपका धन्यवाद है, आप हर पल हर क्षण हमारे साथ हैं, इसीलिए आज का दिन हमारे जीवन का सर्वोत्तम दिन है, सर्वश्रेष्ठ दिन है। सफलता, गुड न्यूज़, जैकपॉट, प्रमोशन, चमत्कारों से लबालब भरा हुआ, सेहत, फुर्ती, स्टेमिना, प्यार, आदर, सम्मान, प्रशंसा, अगेन गुड न्यूज़, जैकपॉट से भरा हुआ। हे नारायण, आपका असीम धन्यवाद है, धन्यवाद है, धन्यवाद है। धन्यवाद की सीरीज देनी होगी मुझे लगता है अभी। नारायण का धन्यवाद करने के बाद पहला धन्यवाद आप सभी का, इधर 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 उधर तक, क्योंकि आपकी उपस्थिति ने हमारे इस कार्यक्रम में, यदि मैं कहूं कि चार चांद लगा दिए तो मुझे लगता है सीमित होगा वो। अनगिनत अनगिनत असंख्य चांद लगा दिए, असंख्य असंख्य असंख्य। यदि नाम लेके धन्यवाद करें तो मुझे ऐसा लगता है कि यदि एक भी नाम छूटा तो अंजू की भाषा है, कोपरे में लेके जाएंगे। तहे दिल से धन्यवाद है, धन्यवाद, धन्यवाद। टीम ने यहाँ बैठे बैठे आपका महाराष्ट्र दर्शन करवा दिया, गुजरात ले गए, राजस्थान ले गए, जस दक्षिण भारत ले गए। छोटे छोटे बच्चों ने इतना सुंदर मंत्र जाप किया और आरती के ऊपर शुरुआत में दो बेटियों का सुंदर नृत्य के साथ प्रदर्शन। कई बार पढ़ते हैं पुस्तकों में या जो वक्ता होता है वो कहता है कि प्रशंसा के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। सच में आज वही अवस्था है, वही अवस्था। शरीर की हर कोशिका से धन्यवाद है, हर कोशिका से, हर कोशिका से, हर कोशिका से। इनका प्रदर्शन देखकर आपको भी लगता होगा ना कितनी मेहनत की होगी, है ना, जिसमें कोई भी प्रोफेशनल नहीं है। जितनों ने प्रदर्शन किया, not a single, सब अपना घर बार संभाल रहे हैं और करीब करीब 50 प्लस है, करीब करीब सबकी एज। जो एक थोड़े बहुत होंगे यंग भी <laughs> नहीं, हमने नहीं, या इशारा कर रहे हैं हम 30 के हैं। जो 50 के नीचे वो गिने चुने हैं, 50 प्लस अधिक है। फिर भी कितनी ऊर्जा देखिए, फिर भी कितनी ऊर्जा, और उसके बावजूद आपको तालियां बजाने में समय लगा। हाँ। समर्पित है, समर्पित है। ये तालियां उन सभी को आशीर्वाद स्वरूप जिन्होंने भी तन मन धन समय देकर आज के इस सत्र में योगदान दिया है। और वंश मोर भी आ रहा था कई जगह से। साष्टांग प्रणाम करते हैं खड़े खड़े, साष्टांग प्रणाम है। narayan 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 narayan। सत्र की शुरुआत करते हैं सत्संग की। शास्त्रों में वर्णित एक सुंदर कथा से। देखो म्यूजिक पहले ही बज रहा है मोबाइल का, है ना। मोबाइल बंद कर दीजिए। एक कोई सुन सकते हो, या तो मुझे या मोबाइल को, चॉइस है आपकी। हाँ, तो मोबाइल बंद कर दीजिए।
हाँ, शास्त्रों में वर्णित प्रसंग। एक राजा था, उसका रोज का नियम था, रोज का सुबह सुबह पहले मंदिर जाना, भगवान के दर्शन करना, फिर राजकाज संभालना। और वो देखता कि जब वो मंदिर में प्रवेश करता तो राइट साइड एक भिखारी, लेफ्ट साइड एक भिखारी बैठा होता। और जो लेफ्ट साइड बैठा हो, राइट साइड जो बैठा होता, जो ही राजा को आते हुए देखता, अपने साथी से कहता कि देखो अब मैं प्रार्थना कर रहा हूं भगवान से कि हे ईश्वर, तूने जितना राजा को दिया है ना, सुंदर वस्त्र आभूषण, मुझे खुशी है उसे दिया है, उसे इतना दिया, थोड़ा बहुत मुझे भी दे दे, थोड़ा बहुत मुझे भी दे दे, ताकि तेरी इस दुनिया में मैं सुख से जी सकूं। हे ईश्वर मुझे भी दे दे। इस तरफ बैठा हुआ भिखारी कहता, तेरा ईश्वर दिखता है क्या? जो दिखता नहीं उससे क्या मांगता है? मैं राजा से मांगूंगा। हे राजन, धीमे से इनकी बात चलती, हे राजन तुझे ईश्वर ने बहुत दिया, बहुत दिया, बहुत दिया, और हमें खुशी है तुझे दिया है, थोड़ा सा हमें भी दे दे ताकि इस धरती पर हम भी सुख से रह सकें। ये इनका वार्तालाप, कन्वर्सेशन दोनों का चलता। एक ईश्वर से मांगता, एक राजा से मांगता। जो ईश्वर से मांगता वो राजा, वो राजा वाले से कहता दूसरे से, किससे मांग रहा है? उसी से ना, जो ईश्वर से मांग रहा है तो अपन भी डायरेक्ट कॉन्टेक्ट रखते हैं ना, उसी से मांगते हैं, उसी से मांगते। और ये कहता जो दिखाई नहीं देता वो देगा कहाँ से? जो दिखाई नहीं देता वो देगा कहाँ से? दिखता है, इससे मांगना चाहिए, राजा से मांगा कर। ये इन दोनों की बातें राजा के कान में रोज पड़ती, रोज पड़ती, रोज पड़ती। एक दिन राजा ने अपने मंत्री से कहा कि जो ईश्वर से मांगता है उसे वो संभालेगा, जिससे वो मांगता है उसे वो संभालेगा, जो मुझसे मांगता है मेरा कर्तव्य है उसको देना। तो एक काम करो, एक प्याले में ढेर सारी अशर्फियां, सोने की गिन्नियां भर दो, ऊपर से खीर भर दो और उससे देख कर आओ जो राजा के नाम से मांगता है, जो ईश्वर के नाम से मांगता है उससे मेरी जिम्मेदारी नहीं है, जो राजा के नाम से मांगता है उसे देख कर आओ। मंत्री गया, जो राजा के नाम से भिखारी मांगता था उसके हाथ में थमा दिया। बड़ा खुश हुआ, उससे देख के चिढ़ाया कि देखो मैं कहता था ना कि राजा से मांग वो देगा, तेरा ईश्वर तो दिखता ही नहीं, कहाँ से देगा।
आज मुझे तो मिल गया। खीर आराम से खाई, खूब सारी थी, साइड में रखी, शाम तक खाता चला गया, धाप गया। जब धाप गया और उस दिन संयोग ऐसा कि जो राजा के नाम से मांगता था उससे खूब दक्षिणा मिली, और जो ईश्वर के नाम से मांगता था उसे कुछ नहीं मिला, एक वक्त का भोजन भी नहीं मिला। जब शाम तक इसने खीर खा ली, इसके बाद भी खीर बची रही। अब क्या करूंगा? तब इसने उसको थमाया। किसको? जो ईश्वर से। बोले मैं तो धाप गया, मैं धाप गया, मेरा पेट भर गया, तेरा ईश्वर तो देने नहीं आया है ना, तू ये ले, थोड़ी सी खीर तू भी खा ले। और प्याला उसके हाथ में थमा दिया। रात हो गई थी, सब अपने अपने घर चले गए। दूसरे दिन राजा दर्शन करने आया तो ये वाला तो बैठा हुआ था जो राजा से मांगता था, ये वाला गायब था। राजा ने कहा कल मैंने तुम्हारे लिए खीर भेजी थी, नहीं मिली क्या? बोला मिली थी, धाप के खा लिया, धन्यवाद है आपका। अरे उसके भीतर असरफियाँ थी। बोला वो तो उसको गई। तो जिसके पास है उससे मांगना है। हाँ, इस धरती पर सिर्फ, या कह, कह सकते हैं हम लोग कि हमारे इस जीवन में सिर्फ दो प्रकार की व्यवस्थाएं चलती। ध्यान से सुनिएगा, आज बहुत शॉर्ट में आप तक संदेश पहुंचाएंगे क्योंकि आज हमारा सुनने का दिन है, इसलिए, है ना। हाँ, दो व्यवस्थाएं चलती हैं, कर्म और कृपा। दो ही व्यवस्था चलती है इस धरती पर, इस हमारे जीवन में। या तो कर्म चलते हैं या उसकी कृपा चलती है। यदि जीवन में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, तन स्वस्थ है, देखो थोड़ी बहुत अस्वस्थता होगी उसे अस्वस्थता में काउंट नहीं करते हैं, है ना। हाँ, तन स्वस्थ है, धन सफिशिएंट है, इतना चाहिए, अंबानी जितना चाहिए ऐसा नहीं है, इतना है कि खाने पीने के बाद सेविंग्स है, इतनी व्यवस्था है, है ना। हाँ, परिवार है, घर में सुख शांति समृद्धि है, तो उसकी कृपा बरस रही है। यदि कहीं भी जीवन में जरा सी भी असुविधा है, परेशानी है, तकलीफें हैं, कष्ट हैं, हाँ, करबद्ध निवेदन, नहीं आता बंद करना तो करवा लीजिए। हाँ, यदि जरा सी भी जीवन में असुविधा है तो नारायण शास्त्र कहता है कि उसकी तो कृपा बरस रही थी, आपका कर्म आड़े आ गया। नहीं समझा? समझा। क्योंकि हर शास्त्र, वेद, पुराण, उपनिषद, संतों की वाणी एक बात पर एक मत है। इस इकलौती बात पर एक मत है कि 24/7 उसकी कृपा बरसती है। 24/7 इस एक बात पर सारे शास्त्र एक मत है कि निरंतर उसकी कृपा बरसती रहती है, निरंतर। ये तो हम साइड बाय कब होते हैं? जब हमारा कर्म बीच में आता है, उसका भुगतान करना पड़ता है। आपने देखा होगा कोई मजदूर व्यक्ति भी है, कोई चारों तरफ से घिरा हुआ भी है, जब हमारे पास कुछ बातें करने बोलता है ना, ऐसा चल रहा है, ऐसा चल रहा है, ऐसा चल रहा है, लास्ट में अंत में बोलता है ये सब चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी ईश्वर की बहुत कृपा है, बहुत कृपा है, बहुत कृपा है, बहुत कृपा। जब उसको इसकी अनुभूति होती है तो फिर हमें क्यों नहीं होती, हमें क्यों नहीं होती? आप किसी से भी बात कीजिए जो पद, पैसा, प्रतिष्ठा में कमजोर है, हम लोग तो सामर्थ्यवान हैं, उनकी बातें सुनेंगे ना, ऐसा चल रहा है, ऐसा चल रहा है, ऐसा चल रहा है जीवन में, और अंत जब अपनी वाणी विराम देना चाहेगा, ये कह के करेगा कि फिर भी ये सारी अव्यवस्थाएं हैं, फिर भी उसकी कृपा है, कृपा है, कृपा है। जब जीवन अच्छा चल रहा हो, जब जीवन अच्छा चल रहा हो, नारायण शास्त्र कहता है मोटे मोटे अक्षरों में, डार्क अंडरलाइन के साथ, कि रोज रात आत्मचिंतन करें, रोज रात, कि आज मेरे माध्यम से, विचारों के माध्यम से, वाणी के माध्यम से, व्यवहार के माध्यम से क्या अच्छा हुआ।
क्या अच्छा हुआ जिसकी वजह से जीवन अच्छा चल रहा है, कृपा बरस रही है। कभी भी ध्यान रखिएगा, कृपा और कर्म एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। किंग और स्केल बोलते हैं ना, कांटा छापा उछालते हो तो कभी किंग आता है तो कभी स्केल आता है। तो जीवन में भी कभी कृपा बरसती है और बरसती कृपा में हम ऐसा कुछ कर बैठते हैं कि हमारा कर्म आड़े आ जाता है। तो जब यदि कुछ विपरीतता लगती है तब भी आत्मचिंतन करें कि ऐसा हम क्या कर रहे हैं जिसकी वजह से मुझे प्रतिकूलता, विपरीतता महसूस हो रही है। आत्मचिंतन करें। और अधिक आत्मचिंतन आपको तब करना है जब जीवन सही चल रहा है। उस वक्त आपको बहुत अवेयर रहना है कि मेरे माध्यम से, विचार, वाणी, व्यवहार के माध्यम से अच्छे कर्म ही हो, ताकि निरंतर उसकी कृपा बरसती रहे, बरसती रहे, बरसती रहे। उस दिन मैंने एक बहुत सुंदर लाइन पढ़ी कि आप किसी के लिए कुछ करते हैं, चाहे छोटा मोटा ही करते हैं, उसे निरंतर निरंतर करते रहें, क्योंकि आपके द्वारा की गई छोटी छोटी चीजें ही सामने वाले के दिल पर कब्जा कर लेती है। अच्छे कार्य करना मत छोड़िए। कर्मों पर ही आगे बात करते हैं। पिछले दिनों मेरे हाथ एक पुस्तक आई, ए एम पटेल, जिन्हें गृहस्थ जीवन जी रहे थे, बैठे बैठे ही आत्मज्ञान प्राप्त हुआ और आगे जाके वो दादा भगवान के रूप में हम सभी परिचित हैं उनसे। उनके प्रवचन का संकलन छोटी सी पुस्तक हाथ में आई। जब उसे पढ़ा, एक बात बहुत अच्छे से समझ में आई कि जो उन्होंने लिखा है, यदि हम उसे आत्मसात कर लेते, बताने जा रहे हैं आपको, यदि उसे आत्मसात कर लेते हैं तो ये निश्चित है कि ये हमारे नकारात्मक कर्म कम होते चले जाएंगे। और ये निश्चित है, या तो या, ये तो ये, क्या चाहिए आपको? ये चाहिए है, है ना? तो नकारात्मक कर्म हमें डिलीट करने पड़ेंगे। तो उन्होंने जो चीज़ बताई है उससे ये निश्चित है कि हम नकारात्मक कर्म करने से बच जाएंगे। टाइटल है उस पुस्तक का, भुगते उसकी भूल। हम चार पांच एग्जाम्पल देंगे, किसी दिन इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे, आज शॉर्ट में बोलते हैं कि कई लोग असुविधा की स्थिति में खड़े भी हैं, बैठे भी हैं, मुस मुस के बैठे हुए हैं। इसलिए उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है। जल पिला दो जरा सा। ये छ, ये छ, दो मित्र खड़े हुए हैं, बातचीत कर रहे हैं। इसके हाथ में एक मोबाइल अच्छे से मुट्ठी में पकड़ रखा है, इसके हाथ में भी मोबाइल जो काफ़ी कीमती है। ये सस्ता वाला है और ये काफ़ी कीमती मोबाइल इसके हाथ में है और ये बैठा बैठा अपने आप को निहार रहा है। क्या कर रहा है? मोबाइल हाथ में लिए निहार रहा है। पूरा ध्यान इसका मोबाइल के भीतर है, इर्द गिर्द क्या हो रहा है इसे नहीं पता है। और इसके हाथ में अच्छे से टाइट पकड़ा हुआ मोबाइल है, पर बेहद सस्ता है। इतने में एक तीसरा व्यक्ति आता है मोटर बाइक पर, इसके हाथ पर छड़ी मारता है, मोबाइल छूटता है, लेके वो भाग जाता है, है ना। अब इसकी प्रतिक्रिया क्या? सबसे पहले इसके लिए दो चार शब्द बोलना। शब्द कौन से होंगे ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, है ना। इसके लिए बोलना, यही सीखा है क्या माता पिता ने, और भी कुछ कुछ बोल देते हैं, है ना। फिर इससे चर्चा करते हैं कि मेरा तो सस्ता वाला मोबाइल था, तेरे पास लाख रुपए का था और तेरा ध्यान भी नहीं था, आसानी से वो खींच कर लेके जा सकता था, मेरा तो फिर भी मुट्ठी में बंद था, फिर भी तेरा क्यों नहीं गया, मेरा क्यों गया, मेरा कैसे चला गया। कितने विचार भीतर चलते हैं, है ना। अब देखिए, दादा भगवान लिखते हैं कि किसकी गलती है मोबाइल गया तो, जो भुगते उसकी भूल। अभी कौन भुगत रहा है मोबाइल जाने से?
दोष किसको दे रहा है? इसको, है ना। उनके चार शब्द है, बोला आप लोग टांग लीजिए, दर्पण पर लिख लीजिए सामने, उन्होंने लिखा उन्होंने कि दर्पण पर इसे लिख लीजिए ताकि आप दोषारोपण करना बंद कर देंगे, और जिस दिन दोषारोपण करना बंद कर देंगे, कर्म करना, नकारात्मक कर्म करना बंद हो जाएगा। कितनी चर्चा करते हैं आप लोग, कितनी चर्चा करते हैं। आपको समझना चाहिए, जितनी चर्चा करेंगे उतने कर्म बंधेंगे, और जितने कर्म बंधेंगे उतनी कृपा से दूर होते चले जाएंगे। तो मोबाइल तुम्हारा गया है, है ना। क्यों गया? क्योंकि कर्म ऊपर आ गए थे, वो चुकत करने थे, इसलिए तुम्हारा मोबाइल गया। इसका लाखों का होने के बाद भी नहीं गया। क्यों इसका गया? क्योंकि कर्म आ गया था, उसको चुकाना था। वो तो साफ लिखते हैं, दादा भगवान के प्रवचन में लिखा है कि जहां पर लाखों लोगों को लूट लिया गया है, शब्द दिया है narayan narayan, हम ये शब्दों का इस्तेमाल नहीं करते, पर उसमें लिखा हुआ इसलिए आपको समझाने के दृष्टिकोण से कि जहां पर लाखों लोगों का सामान छीन लिया जाता है, ले लिया जाता है, उस गली में भी आप निश्चित घूम सकते हैं। आप, आपका ये सोचना लिखा है कि गलत है कि वहां जाऊंगा, उनके साथ हुआ मेरे साथ भी होगा। यदि कर्म है तो होगा, नहीं तो कोई आपको टच भी नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। वो तो बोलते सोचो ही मत, सोचिए ही मत, कर्म होगा तो चुकता करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं करना पड़ेगा। और बहुत सुंदर एग्जाम्पल दिया अगला कि सास बहू में महाभारत, बहू ने कहा सासू बहुत तंग करती है, है ना, इसकी वजह से मुझे रात रात भर नींद नहीं आती। दादा भगवान ने उससे कहा कि आज एक काम करना, जब तुमको रात को नींद नहीं आएगी ना, सासू को जाके चेक करना कि वो सोई है कि जग रही है। बोलो तो गहरी नींद में सोती है, मतलब तुम्हारी गलती है। जो ही बहू ने कहा कि वो तो गहरी नींद सोई होती, जागती तो मैं हूं। कौन भुगत रहा है? कौन भुगत रहा है? हाँ, जो भुगत रहा है उसकी भूल है, उसकी गलती है, सामने वाले पर दोषारोपण नहीं करना है।
और एक एग्जाम्पल दिया, पिता के पास अथाह धन, अथाह धन, चार बेटे, तीन अच्छे, एक। रात में देरी तक नशे में धुत आना, पिता का रात रात भर जागना, अभी आता है बेटा, अभी आता है बेटा। बेटा आया, आते से सो गया, नशे में धुत था, सो गया। बाप सारी रात जाग रहा है। आया दादाजी के पास, दादाश्री के पास, बोला कौन सोता है कौन जागता है? बोला वो तो सो जाता है, धुत आता है सो जाता है। बोला मैं सारी रात जागता हूँ। जो भुगत रहा है उसकी भूल है, उसके कर्म है। वो तो जब भुगतेगा जब भुगतेगा। फिलहाल आपके कर्म ऊपर तक आ रहे हैं, इसलिए आपको चुकत करने पड़ रहे हैं। एक एग्जाम्पल और दिया है, बोले एक महिला फुटपाथ पर खड़ी थी, footpath is a safest place, footpath पर खड़ी थी, जोर से ट्रक आया, टक्कर मार दी। किसकी गलती है? हम कहेंगे ट्रक ड्राइवर की, है ना। लिखते हैं दादा भगवान कि जगत में बहुत सारे न्यायाधीश हैं, यानी बहुत सारे जज हैं, लेकिन अध्यात्म में, इस प्रकृति में एक ही जज है और वो सतत न्याय कर रहा है, सतत, कहीं पर भी उसकी व्यवस्था में अन्याय नहीं है। ये तो हम समझ नहीं पाते हैं, इसलिए न्याय को भी अन्याय कह देते हैं। वो तो लिखते हैं कि आके इसको टक्कर मार दी, सब लोग क्या कहेंगे? जगत का जजमेंट क्या कहेगा? ट्रक वाले को ना। मतलब उस महिला की गलती नहीं थी, वो तो फुटपाथ पर खड़ी थी। लेकिन इस वक्त कौन भुगत रहा है? महिला भुगत रही है, उसके कर्म है। जिस क्षण लिखते हैं वो, नीरू बहन करके उन्होंने ट्रांसलेशन किया है गुजराती में, लिखती हैं कि जिस क्षण आप ये भाव समझ जाएंगे उस वक्त दोषारोपण करना बंद कर देंगे, अन्यथा उस ट्रक वाले के लिए कितनी बातें निकलेगी, कितनी बातें निकलेगी जिससे कोई संबंध ही नहीं है आपका। जानते हैं क्या उसको? पर कितना कुछ बोल देंगे, पी के चला रहा होगा। किसके खाते में कर्म जमा होंगे और कौन भुगतेगा? हाँ, तो ध्यान रहे इस सत्ता में व्यवस्था में दो ही चीजें चलती हैं, या तो कर्म या कृपा। और ये आपके हाथ में है कि किसको आकर्षित करना है, कृपा को या कर्म को। इसका रिमोट कंट्रोल आप लोगों के हाथ में है। अच्छे कर्म किए, कृपा के तहत बरसेगी कृपा, जो तो निरंतर बरस रही है। और कुछ हम कर्म ऐसा कर बैठते हैं कि बरसती कृपा से दूर हो जाते हैं। तो चलिए उस ईश्वर की कृपा की अनुभूति करते हुए राम राम इक्कीस आपके लिए भी और विशेष आशीर्वाद धन्यवाद उनका जिन लोगों ने आज तन मन धन समय देकर योगदान दिया है और इस कार्यक्रम की शोभा और सुंदर और सुंदर और सुंदर और बढ़ा के बताई है। राम राम एक, राम राम दो, राम राम तीन, राम राम चार, राम राम पाँच, राम राम छः, राम राम सात, राम राम आठ, राम राम नौ, राम राम दस, राम राम ग्यारह, राम राम तेरह, राम राम चौदह, राम राम पंद्रह, राम राम सोलह, राम राम सत्रह, राम राम अठारह, राम राम उन्नीस, राम राम बीस, राम राम इक्कीस। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। narayan narayan narayan.